हेलो दोस्तों, एक बार स्वागत है फिर से आप सबका चैनल में जिसका नाम है SMART LEARNING STEPS और मेरा नाम है Aasha Sharma। और आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको लिटरेचर ना करवा के ग्रामर का आ, के बारे में बताने वाली हूँ। आज इस वीडियो में मैं लेसन टू क्लास फिफ्थ का चैप्टर है एंड चैप्टर नेम है द Sentence. तो आज हम इस वीडियो में Sentence के बारे में जानेंगे और इस एक्सरसाइज को chapter 2 की सभी एक्सरसाइज को solve करेंगे। सो, Sentence क्या होता है? बेसिकली सबको पता है Sentence होता है कि जब हम वर्ड को करेक्ट ऑर्डर में रखते हैं तो उसे हम Sentence बोलते हैं। डेफिनेशन क्या होती है? The Sentence is a word, ठीक है, of Sentence is a group of words. So हम Sentence में जो एक ग्रुप होता है वर्डों का उसको हमें करेक्ट ऑर्डर में रखना होता है। तो ये बेसिकली हो गया कि Sentence क्या है। जब आप वर्डों को एक Sentence के अंदर, एक ग्रुप के अंदर करेक्ट ऑर्डर में रखते हैं, क्रिएट करते हैं centre, these are our sentences. So ये बेसिकली है। अब Sentence हम, जब भी आप कोई भी Sentence बना रहे हैं तो हमेशा उसे आप, जैसे आप देख सकते हैं इसमें लिखा है the sentence always begins with a capital letter and end with either a full stop, question mark, exclamation mark. ठीक है, हम जब भी Sentence बनाते हैं स्टार्ट हमेशा हम कैपिटल लेटर से करेंगे। First letter should be in capital form, ठीक है, कैपिटल लेटर होना चाहिए और उसको एंड करते हैं फुल स्टॉप से। अब इसमें भी तीन टाइप से हम उसको स्टॉप करेंगे। फर्स्ट होगा फुल स्टॉप, सेकंड होगा क्वेश्चन मार्क एंड थर्ड होगा एक्सक्लेमेशन मार्क। कैसे होगा ये मैं आपको आगे की वीडियो में बताने वाली हूँ। इन मार्क्स को जानने से पहले आपको kinds of sentences के बारे में थोड़ा सा मैं बताना चाहूंगी। Kinds of sentences, कितने टाइप के Sentence होते हैं? तो Sentence होते हैं हमारे फोर टाइप्स की। फर्स्ट होता है assertive, second interrogative, third imperative and fourth होता है exclamatory. Assertive sentence को हम डिक्लेरेटिव Sentence भी बोलते हैं और assertive sentence टू टाइप्स के होते हैं। एक होता है अफर्मेटिव Sentence जिसे हम पॉजिटिव Sentence बोलते हैं और एक होता है हमारा निगेटिव Sentence. बाकी इसमें टू टाइप्स से इसका यूज किया जाता है। जब भी आप असर्टिव या डिक्लेरेटिव Sentence बनाएंगे तो फर्स्ट वर्ड जब आपका होगा उसका फर्स्ट लेटर आप कैपिटल लेटर में लिखेंगे और लास्ट में फुल स्टॉप लगाएंगे। Assertive sentence क्या होता है? इसके अंदर हमें एक कंप्लीट स्टेटमेंट के बारे में पता चलता है। जैसे आप एग्जांपल देख सकते हैं, Darjeeling is famous for its natural beauty, Amit does his work neatly. तो यहाँ पे हमें पता चल रहा है दार्जिलिंग जो हमारा है वो अपना फे, वो फेमस है अपनी ब्यूटी के लिए और अमित ने अपना काम किया। तो यहाँ पे हमें कंप्लीट स्टेटमेंट पता चल रही है। सो Assertive sentence में हमेशा हमें कंप्लीट स्टेटमेंट पता चलती है सब्जेक्ट की।
सेकंड आता है Interrogative sentence. Interrogative sentence में हमेशा क्वेश्चन किया जाता है, सवाल करते हैं, और उसके लिए हम हमेशा या तो क्वेश्चन वर्ड का यूज करेंगे या हेल्पिंग वर्ब का। Interrogative sentence assertive sentence की तरह सब्जेक्ट से स्टार्ट ना होके क्वेश्चन वर्ड से या हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होते हैं। क्वेश्चन वर्ड क्या होती है? What, when, where, why, which, जो भी डब्ल्यू लेटर से स्टार्ट होते हैं वो हमारे क्वेश्चन वर्ड हैं। एंड हेल्पिंग वर्ब होती है जो हम नॉर्मल Assertive Sentence में जो यूज करते हैं। Is, am, are, was, were, has, have, do, does, did, will, shall, ये सब हमारी हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं। तो जब कोई भी Sentence क्वेश्चन वर्ड से या हेल्पिंग वर्ड से स्टार्ट होता है तो वो Interrogative Sentence होता है। या आप जब भी क्वेश्चन वर्ड्स का कोई Sentence बना रहे हैं तो आप सबसे पहले सब्जेक्ट नहीं लिखेंगे, सबसे पहले आप या तो क्वेश्चन वर्ड लिखेंगे या हेल्पिंग वर्ब होगा और Sentence के लास्ट में क्वेश्चन मार्क का साइन होगा। हम इसमें फुल स्टॉप नहीं लगाते हैं, Assertive Sentence की तरह हम इसमें क्वेश्चन मार्क का साइन लगाते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है Imperative Sentence. Imperative Sentence में हम हमेशा इसमें आ, क्या करते हैं, कमांड्स करते हैं। कमांड क्या होती है? रिक्वेस्ट हो सकता है, इसमें ऑर्डर कर सकते हैं, इसमें सजेशन दे सकते हैं। तो ये Imperative Sentence होता है। Imperative सेक्शन में एक्शन किया जाता है। एक्शन आपका कमांड्स में हो सकता है, सजेशन में हो सकता है, एडवाइस में हो सकता है, ऑर्डर में हो सकता है। और कंप्लीट करने के बाद Sentence में हम फुल स्टॉप लगाएँगे, just like the Assertive Sentence. First word should be in capital letter and the last put the full stop, same as Assertive Sentence. अब जैसे इसमें आप एग्जाम्पल देख सकते हैं Imperative Sentence में, kindly handle it with care, तो यहाँ पे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आपको उसके, उसको अच्छे से हैंडल केयर करना चाहिए। हैंडल इट विथ केयर, इसको बहुत केयर के साथ हैंडल करो, यहाँ पे हम कमांड कर रहे हैं। इसी Sentence को you should handle it with care, तो यहाँ पे हम एडवाइस या सजेशन दे रहे हैं। देखिए हमने एक ही Sentence को तीनों ही फॉर्म में क्रिएट किया, रिक्वेस्ट भी कर ली, कमांड भी किया और सजेशन किया। So request, command, suggestion, order, ये हम Imperative Sentence में करते हैं। सेम फर्स्ट लेटर कैपिटल होगा और कंप्लीट करने के बाद फुल स्टॉप। सेम ही बिल्कुल Assertive Sentence है। दोनों में डिफरेंस है। Assertive Sentence में कंप्लीट स्टेटमेंट के बारे में बताया जाता है सब्जेक्ट की, और Imperative Sentence में हम एक्शन करते हैं या एडवाइस करते हैं, कमांड्स देते हैं, सजेशन करते हैं। ये सिर्फ Imperative Sentence में होता है। नेक्स्ट हमारा आता है Exclamatory Sentence. Exclamatory Sentence होता है जिसमें हम स्ट्रॉन्ग फीलिंग को रिप्रेजेंट करते हैं।
इस Exclamatory sentence में हम इंटरजेक्शन वर्ड्स का यूज करते हैं। जैसे इंटरजेक्शन वर्ड्स हमारे होते हैं अलास, यिप्पी, ओ, हुर्रे, आउच, और भी बहुत सारे हमारे इंटरजेक्शन वर्ड्स होते हैं। और जब भी आप इंटरजेक्शन वर्ड से Sentence बना रहे हैं, Exclamatory sentence बना रहे हैं, तो इंटरजेक्शन वर्ड के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, उसके बाद अपना Sentence और लास्ट में फुल स्टॉप। बट कई बार आपने देखा होगा Exclamatory sentence में हम हाउ एंड डब्ल्यू, ये क्वेश्चन वर्ड होते हैं, इनसे भी Sentence बनाते हैं। और जब भी आप डब्ल्यू या हाउ वर्ड से Sentence बनाएंगे एक्सक्लेमेशन सेक्शन में, तो आप डब्ल्यू और हाउ के बाद एक्सक्लेमेशन का मार्क नहीं लगाएंगे, सबसे लास्ट में एक्सक्लेमेशन का मार्क लगाएंगे। सबसे लास्ट में हम एक्सक्लेमेशन का मार्क लगाएंगे, वो इसलिए क्योंकि वो हमारे डब्ल्यू लेटर से, क्वेश्चन वर्ड से स्टार्ट है। और अगर आपका Exclamatory sentence इंटरजेक्शन वर्ड से स्टार्ट होगा तो सडनली उसके बाद आप जस्ट उसके बाद आप एक्सक्लेमेशन का मार्क लगाएंगे। जैसे देखिए, alas India's lost the World Cup final, full stop. तो फुल स्टॉप के बाद फुल स्टॉप हमने लगाया फाइनल्स में, एंड अलास के बाद हमने एक्सक्लेमेशन का मार्क लगाया। Hurray, a long weekends of holidays, full stop. तो हुर्रे के बाद आपको एक्सक्लेमेशन का मार्क मिलेगा। Ouch, Jim hurt the toe, तो यहाँ पे आउच के बाद हमें एक्सक्लेमेशन का मार्क दिख रहा है। सो इंटरजेक्शन वर्ड जब हम यूज करते हैं तो इंटरजेक्शन वर्ड के तुरंत बाद हम एक्सक्लेमेशन का मार्क लगाते हैं। और अगर हम, जैसे आप देख सकते हैं एग्जाम्पल है इसमें, what a frightened noise it was, exclamation mark, how disgraceful, exclamation mark. अगर हम बोलेंगे how beautiful it is, exclamation mark, तो इसमें हम इंटरजेक्शन का वर्ड यूज नहीं हुआ है, इसमें हमारे क्वेश्चन वर्ड यूज हुए हैं। तो जब भी हमारे क्वेश्चन वर्ड यूज होंगे एक्सक्लेमेशन में तो लास्ट में हम एक्सक्लेमेशन का मार्क लगाएंगे, और अगर इंटरजेक्शन वर्ड यूज होगा तो इंटरजेक्शन वर्ड के बाद हम एक्सक्लेमेशन का मार्क लगाएंगे। सो, ये तो इसके चारों काइंड्स के बारे में हमने आपको एक्सप्लेन किया। अब मैं आपको इस चैप्टर की एक्सरसाइज को को आपको एक्सप्लेन करूंगी, समझाऊंगी कि कैसे आप इसका करेक्ट आंसर फिल करेंगे। जैसे आप देख सकते हैं जूम अलोंग इसकी एक्सरसाइज पोर्शन है, यहाँ एक्सरसाइज बी है, इससे पहले एक्सरसाइज ए भी है, उसमें सिर्फ कुछ वर्ड्स हैं और उनको रीअरेंज करने के लिए बोला गया है, कंप्लीट और करेक्ट Sentence बनाने के लिए कहा गया है। So this is the exercise 1. Here you can see, rewrite the following group of words as meaningful sentence. Remember to begin them with capital letter and end with them full stop or question mark at the end. So ये हमारे Sentence हैं, एक्सरसाइज हैं और इन्हें हमें कंप्लीट और एक करेक्ट ऑर्डर में फिल करना है। फर्स्ट है in water the cool flesh sweet this is and. यहाँ पे वर्ड्स हैं लेकिन ये सारे वर्ड्स करेक्ट ऑर्डर में नहीं हैं, हमें इन्हें करेक्ट ऑर्डर में करना है। सो, uh, फर्स्ट इसका जो करेक्ट Sentence बनेगा वो बनेगा this is sweet and cool water in the flask. Second is, मैं आपको यहाँ पे सिर्फ आंसर्स बता रही हूँ। सेकंड का बनेगा the good students respect teacher. Third, open your window on the right. Four, they keep milk and egg in the refrigerator. Five, we were late to school. Six, one eyed man can not driving licence, can not get a driving licence. यहाँ पे सारे वर्ड्स हैं बट हमें इन्हें करेक्ट ऑर्डर में करना है। और जब भी हम Sentence बनाते हैं तो मैंने आपको बताया है सबसे पहले हम सब्जेक्ट से स्टार्ट करते हैं, कंप्लीट उसको करते हैं लास्ट में ऑब्जेक्ट के साथ। एंड, uh, सारे वर्ड को हमें अकॉर्डिंगली करना होता है, subject, then helping verb, then main verb and then the last the object. तो ये एक्सरसाइज है, ये एक्सरसाइज मैंने इसमें solve की हुई है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम एक्सरसाइज बी डिस्कस करते हैं। एक्सरसाइज बी है इसमें change the following declarative sentence into interrogative sentence with W H words, यानी कि question word. One has been done for you. यहाँ पे है find the way of recycling water, ये हमें Sentence दिए गए हैं। इन सभी Sentence को हमें interrogative sentence में बनाना है और क्वेश्चन वर्ड से स्टार्ट करना है। सारे Sentence हम क्वेश्चन लेटर से स्टार्ट करेंगे, क्वेश्चन वर्ड से स्टार्ट करेंगे, हेल्पिंग वर्ब से नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें पहले ही बता दिया गया है कि हमें डब्ल्यू एच वर्ड से ही बनाने हैं। सो फर्स्ट यहाँ पे solve दिया गया है इसका आंसर। फर्स्ट हमारा बनेगा what are the ways of recycling water. Second बनेगा, जिसे सेकंड है Sardar Patel is called the iron man of India, तो इसका interrogative sentence बनेगा who is called the iron man of India. Third, the young girl open the door of the cage, who opened the door of the cage. Four, at night we went for a walk, when we went for a walk. Five, Gangtok is the capital of Sikkim, what is the capital of Sikkim. Six, Darjeeling is a famous for tea and toy train, what is the famous for the tea and toy train. तो ये हमने सारे Sentence interrogative सेक्शन में बनाई हैं। नेक्स्ट आती है एक्सरसाइज सी, ये हमारी मिसलेनियस है। Rewrite the sentence as asked in the bracket, one has been done for you. Mount Everest is not the highest peak, bracket में है, इसका डिक्लेरेटिव बनाना है। तो कैसे बनाएँगे डिक्लेरेटिव, यानी कि assertive sentence. So Mount Everest is the highest peak.
सेकेंड है India won the cricket world cup trophy. Negative में बोला है India did not win the cricket world cup trophy. Third है the iron clothes are kept in the wardrobe. Interrogative, which clothes are kept in the wardrobe. Four, get some bread, butter and milk for the market. Request करनी है, kindly get some bread comma butter and milk from the market. Please stay away from the electric wires. यहाँ पे हम कमांड कर रहे हैं, keep away from the electric wires. The view is very beautiful from here. Exclamatory sentence. Wow, wow हमारा एक क्वेश्चन सॉरी इंटरजेक्शन वर्ड है और मैंने बताया था एक्सक्लेमेशन सेक्शन में जब भी हम इंटरजेक्शन वर्ड यूज करेंगे तो उसके जस्ट बाद एक्सक्लेमेशन का मार्क लगाएँगे। Wow exclamation mark, the view is very beautiful from here, full stop. Here the last exercise, exercise D, rewrite the following exclamatory sentence, one has been done. यहाँ पे हमें सारे Sentence को exclamatory sentence में कन्वर्ट करना है और सभी में हमें इंटरजेक्शन वर्ड्स का यूज करना है। जैसे फर्स्ट में हमें इंटरजेक्शन वर्ड दिया है तो सेम उसी की तरह हम इंटरजेक्शन वर्ड का यूज करेंगे और Sentence के लास्ट में फुल स्टॉप लगाएँगे। फर्स्ट solve है I have lost the match, तो इंटरजेक्शन वर्ड यहाँ यूज होता है oops exclamation mark, I have lost the match. Second है the football match is cancelled. हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ Sentence के स्टार्टिंग में कौन सा इंटरजेक्शन वर्ड यूज कर सकते हैं, सिर्फ हमें वो वर्ड यूज करके बाकी सारा Sentence ही लिखना है। The football match is cancelled, तो यहाँ पे इंटरजेक्शन ओ का यूज करेंगे, ओ the football match is cancelled. She dance and sings very well, wow she dance and sings very well. I have hurt my ankle, ouch I have hurt my ankle. I am sorry you lost our pussy, alas I am sorry you lost our pussy. It's a masterpiece at work, incredible, it's a masterpiece at work. It smells like rotten eggs, hey it smells like rotten eggs. So as you can see here, ये सारे हमने इंटरजेक्शन वर्ड्स का यूज किया है, बाकी सेम हमारे Sentence ही हैं। सो ये थी इसकी exercise A B C and D. इसको अच्छे से और प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, सिर्फ वीडियो की हेल्प से समझें और खुद कोशिश करें एक्सरसाइज को फिल करने की। एंड आई होप आपको Sentence और काइंड ऑफ Sentence अच्छे से समझ में आ गया होगा। So thank you so much for watching this video and I will come with the next one. Thank you so much and have a good day.